स्कॉत बिधा। आप देख काते हैं समाचार एजैनसी ऐफ इंडिया में साइन नियून नमस्काल दूस्तों समाचार एजैनसी ऐफ इंडिया की साइन दॉज में एक बार फिर आपका स्वागत है कुरोना काल चल रहा है विद्यारती आनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं ऐसी इस्थितियों में परिस्थितियों में समचार एजनसी अफ इंडिया के द्वारा विद्यारतियों की सुविदा के लिए कुछ वीडियो लाए गए हैं एक वीडियो हमने आपको गजन से निशान का क्या तात पर होता है किसे क्या कहा जाता है यह हमने बताया आँज हम आज आपको रसाइनिक सूत्र के बारे में बताते हैं मातपूर्ण और मातपूर्ण फार्मूले और उनकी जानकारिया जानकारियों से हम आपको रूबरू कराते हैं अक्सीजन का अगर आप रसाइनिक सूत्र देखेंगे तो अक्सीजन का रसाइनिक सूत्र O2 होता है इसके बाद आप नाइट्रोजन को देख लीजे नाइट्रोजन एनो टू नाइट्रोजन के बाद ये हम आपको बहुत महत्पूर्ण जो रसाइनिक सूत्र हैं जिनके वो बता रहे हैं हाईड्रोजन के लिए H2 कार्बन डायाकसाइड के लिए CO2 कार्बन मोनो अकसाइड के लिए CO सल्फर डायाकसाइड SO2 नाइट्रोजन डायाकसाइड NO2 नाइट्रोजन मोनो अकसाइड जिसे नाइट्रिक अकसाइड भी कहा जाता है NO इसके बाद हम आपको बताते हैं डाया नाइट्रोजन अकसाइड नाइट्रस अकसाइड एन टू ओ आप चाहें तो इन फार्मूलों फार्मूलास को लिख कर भी रख सकते हैं इसलिए हम आपके सामने बहुत दीरे-दीरे इन हैं एक के बाद एक प्रस्तुत कर रहे हैं वीडियो को देख सकते हैं इसके बाद हम बताते हैं क्लोरीन का फार्मूला सील टू हाइड्रोजन कोलोराइड का है सील अमोनिया का एन फ्री होता है फार्मूला अब हम अमल के बारे में एसिट के बारे में फार्मूलास बताते हैं एसिट के फार्मूलास हाइड्रो क्लोर H2CO3 इसके बाद हम आपको बेस या चार के बारे में बताते हैं चार के फार्मूलाज क्या होंगे कौन-कौन से चार हमाद पूर्ण चार होते हैं Sodium Hydroxide NaOH होता है Potassium Hydroxide KOH इसका फार्मूला होता है Potassium Hydroxide का Kalsium Hydroxide का फार्मूला CA Bracket में OH Bracket Closed 2 ये calcium Hydroxide का फार्मूला होता है अब लवन के फार्मूले और जब बताते हैं लवन जो होते हैं उनके कैम फार्मूले होते हैं ये अलग-अलग आपको चाहिए अलग-अलग आपको पता होना चाहिए Sodium Captain bird अद्दोराइट । Você ALχ offset कार्बोनेट। सोडियूं Efendimiz कार्मूला एंधा 2 C 03 कैलशियम कार्बोनेट का फ़र्मूला C A C O 3 कैलशियम सफहट का फ़ार्मूला स्फॉस्य Sandhaus Was अमोनियम सेलफेट एनेच फोर ब्रेकट के अंदर देन टू एस ओफोर यह बीच में अमोनियम सेलफेट में जो ओ आपको दिख रहा है वो अहटा दीजियों से वो नाइट्रेट पोटेशियम के नो थ्री आम रसायनों के वेवसाइक एवं रसायनिक नाम हम बता रहें वेव सूत्र चाक को केलिशियम कार्बोनेट कहा जाता है इसका सूत्र है सी एसियो त्री अंगूर का सत अंगूर का जो सत होता है सो गलुकूज कहा जाता है और उसका सी सिक्स एच ट्वल्व ओटू अल्कॉहल अल्कॉहल को सी 2 H5 OH का स्टिक पोटास पोटेशियम जिसे कहा जाता है उसका अनुसूत्र होता है के OH इसके बाद खाने का सोडा हम बताते हैं खाने का सोडा जिसे sodium bicarbonate भी कहा जाता है sodium bicarbonate का सूत्र होता है NahCO3 इसके बाद हम देखते हैं जो चूना होता है चुना आपने देखा होगा कैल्शियम डायाकसाइड चुना को कहा जाता है CAO इसका अनुसूतर होता है जिपसम को कैल्शियम सल्फेट भी कहा जाता है जिपसम का अनुसूतर CASO4 2H2O TNT Trinitro Triline TNT का फर्मुला होता है C6H2CH3 Bracket के अंदर NO2 Then bracket close 3 ध्वने का सोडा Sodium Carbonate जिसे हम कहते हैं वो NA2CO3 नीलत होता Copper Sulfate जिसे कहा जाता है उसका होता है अनुसूतर CUSO4 नुसादर Ammonium Chloride का अनुसूतर होता है NH4Cl यह हमने आपको नुसादर Ammonium Chloride का बताया इसके बाद Fit Curry Fit Curry जो हम घरों में उप्योग करते हैं Potassium Aluminium Sulfate Potassium Aluminium Sulfate K2SO4Al2 Bracket में SO4 Bracket Close 3.24H2O बुझा हुआ हुआ चूना जिसे केल्शियम हाइड्रॉकसाइड कहते हैं बुझे हुए चूना को इसका फर्मूला होता है CA Bracket में OH Bracket Close 2 Mund जिसे Starge कहा जाता है Starge का फर्मूला C6H1005 Laughing Gass जिस कैसे हसी आती है Laughing Gass Nitrous Oxide N2O कहलाती है Potassium Permagnate जिसे लाल दवा कहा जाता है उसका फर्मूला KMNO4 लाल दवा का फर्मूला लाल सिंदूर Lead Paroxide जिसे होता है उसका फर्मूला PB3O4 शुष्क बर्फ जिसे ठोस कारबन डाय आकसाइड भी कहा जाता है शुष्क बर्फ ठोस कारबन डाय अकसाइड इसका फर्मूला CO2 शोरा या Potassium Nitrate शोरा अत्वा Potassium Nitrate का फर्मूला होता है KNO Free इसके बाद सिरका जो हम लोग सिरका घरों में खाते है स्टिक एसिट का तनुगोल इसका फर्मूला होता है CH3COOH सुहागा बोरेक्स जिसे कहा जाता है सुहागा सुहागा का फर्मूला NA2B407.10H2O इस्प्रिट जो मैथल अलकोहल कहलाता है मैथल अलकोहल का CH3OH इसका फर्मूला होता है इसके बाद स्लेट सिलिका एल्यूमिनियम सिलिका स्लेट एल्यूमिनियम सिलिका एल्यूमिनियम अक्साइड स्लेट को कहा जाता है स्लेट का फर्मूला AL203 2SiO2.2H2O हराकसीस या फेरिक्स सल्फिट हराकसीस का जो फर्मूला होता है वो FE2 SO4 इसका फार्मूला होता है अगर आपको ये सारे वीडियोज पसंद आ रहे हो समाचार एजिंसे अप इंडिया की साइन यूस्क में यूटूब में आप सर्च बटन पर उपर जाएए उपर सर्च बटन पर आप टाइप करिए ल आई एम टी वाई स्पेस दीजिए के एच ए आर इसके बाद आप एंटर दबाएए जैसे यह आप एंटर दबाते हैं तो यह पेज खुल जाएगा यहां पेज में आप का नजारह आप को देखेगा इसके साथ ही आप यहां डिक करेंगे आप देखिए सका रंग लाल नहीं रह जा यह यह आपने सब्सक्राइब की कि जगे सब्सक्राइब कर लिया है पर अभी आपका काम पूरा नहें हुआ है अभी आपको इसके बाजू में आप देखिए एक गंटी का बटन आपको देख रहा है यह गंटी का बटन आपको देख रहा है यह गंटी का बटन जितने भी समाचार एजिंसी अफ इंडिया पर वीडियो डलेंगे सारे के सारे वीडियो आपको तुरंट देखने दिख जाएंगे देखने को मिल जाएंगे यह हम आपको जो दिखा रहे हैं किस तरीके से आपको समाचार एजिंसी अफ इंडिया को की चैनल को सब्सक्राइब करना है ये परस्नलाइज और उसके बाद सब्सक्राइब बटन दबाईए लाल के बाद लाल रंग नहीं रह जाएगा इसके बाद आप कर दीजे गंटी का बटन और गंटी का बटन पुछ करके अगर आप लिम्टी करे पर जाके उसको पुछ करते हैं तो आप आप देखिएगा यहां पर होम, वीडियोज, चैनल सब कुछ आपको देखे ये वीडियोज अगर आप देखेंगे तो जितने भी नए पुराने वीडियोज हैं वो सारे के सारे वीडियो आपको देखने को मिल जाएंगे जो भी वीडियो आप देखना चाहें पुराने से पुराने लगबग पंदरा सो की लगबग वीडियो अभी तक समचारे जिनसे फिंडिया की चैनल में डल चुके हैं अगर आप कोई पुराना वीडियो देखना चाहते हैं तो आप पुराना वीडियो जो आपको देखना है हम आपको दिखाते हैं एक आपको धारण जैसे बैरूत में यह देखिए यहां पर धमाके हुए थे तो बैरूत के धमाकों को अगर आपको देखना है तो आप उसमें जैसे ही क्लिक करते हैं तो यह देखिए यह खुलेगा इसके बाद एड द दिखाते हैं अब प्लेलिस्ट अगर आप देखते हैं तो प्लेलिस्ट में साइन यूज, वीडियो न्यूज, कार्टून, आडियो न्यूज, लिम्टी की, लाल टैन, स्पेशल रिपोर्ट, सिटीजन रिपोर्टिंग, सब कुछ आपको इसके अंदर मिलता है, एक ही चैनल क पत्तर पारने अंध्र एकैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं आपका बहुत-बहुत धन्यवाद